पूरा मंदसौर शहर आक्रोश की आग में चल रहा है सब भे समाज सडक पर उतराया है क्योंकि इस शहर में कुछ ऐसा हुआ है जो सिर्फ जंगलों में होता है इस गुस्सिक वज़े आप जानेंगे तो आपका भी खोन खौल जाएगा आप भी इनहीं मंदसौर वासियों की तरह मुठियां भीच लेंगे दिल करेगा कि तमाम कानून खायदे को भूल कर उन जानवरों की जान ले ले जिन्होंने आज साल की बच्ची से रेप करने की जुर्रत की प्राम को इसके पिताजी इसको लेने काफी लेट पहुँचे तो इन्हें पता चला कि इनकी बच्ची को स्कूल से कोई दूसरा अब्यक्ती लेकर चला गया है इन्होंने एक घंटे तलास करने के बाद से पुलीस को सुचित किया और पुलीस लगातार उस लगबग आठ बजे राती उससे तलास कर रही थी और यहाँ लक्षमर गेट के पीछे उस बच्ची को दस्तियाब किया गया है तो शिवराज चोहान के आमन राज में कानून की धज्जियाँ उड़ा दी गए दरिंदों ने आठ साल की एक बच्ची से रेप किया वो भी इतने हैवानियत के साथ कि दिल्ली के निर्भया कान की याद ताज़ा हो गए ये देखी ये उसी बच्ची का स्कूल वैग है पानी की बोतल है कोई नहीं जानता वो बच्ची दोबारा स्कूल जा पाईगी या नहीं पल पाईगी या नहीं अब तो ये भी नहीं मालूम कि वो जिन्दा रह पाईगी है स्कूल वाले कह रहे हैं कि एक शख्स आया और बच्ची का रिश्टदार बदा कर उसे अपने साथ लेगा ये कैसे लोग हैं जिन्होंने एक बच्ची को अजनवी के साथ धेज दी स्कूल वाले ये भी कह रहे हैं कि सिसी टीवी को चूहो ने कतर रखा था इसलिए शक्स की तस्वीरे भी दर्ज नहीं हो पए स्कूल वालों का हिसाब होना चाहिए लेकिन उससे ज़्यादा कहीं बलातकारियों के हमसले कमाँ बेटी के स्वास्त में सुधार हो रहा है लेकिन अपरादी छोड़े नहीं जाएंगे उनको जल्दी से जल्दी फासी की सजा हो जाए फासी के फंदे पे लटका दिया जाए कोई कसर इसमनी छोड़ेंगे ऐसे दर्णदगे इस धर्ती पर बोज है और यहां जिन्दा रहने के लाइक नहीं शिवराज चोहान गुसे में हैं लेकिन इस गुसे से उस बच्ची के साथ कोई क्रूरता अब कम नहीं हो सकती अब वो बच्ची कभी सामाने नहीं हो पाई जो अपराद उसके साथ हुआ है उसका अवसाद जिन्दगी भर उसे दर्द देता रहेगा इसलिए सवाल तो शिवराज चोहान को अपने आप से करना चाहिए कि वो एक मासूम को इस हालत में पहुँचने से बचा क्यों नहीं सकी